SECRETS OF GODS में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपको भगवान शिव का धनुष पिनाक जो है उसके बारे में आपको जानकारी दूंगा। पिछला वीडियो मैंने भगवान श्री, भगवान श्री रामचंद्र जी के कोदंड धनुष के बारे में बनाया था, आपको सब कुछ उसके बारे में बताया था। अभी ये वीडियो में आपको ये जानकारी दूंगा कि पिनाक कितना शक्तिशाली था, कैसे उसका निर्माण हुआ था। देखिए, विश्व के सबसे प्राचीनतम साहित्य संहिता और ग्रंथों में, आरण्य ग्रंथों में इंद्र के वज्र और धनुष्य बाण का उल्लेख मिलता है। और भारत में धनुष्य बाण का इतना महत्व था कि इसके संबंध में एक पूरा उपवेद लिखा गया है। इस उपवेद का नाम है धनुर्वेद। इसमें धनुर्विद्या के बारे में सब कुछ डिटेल में बताया गया है। देखिए, भारत में धनुष बाण का आविष्कार किसने किया था ये तो एक रहस्य ही है सबसे बड़ा, लेकिन हमारे धर्म ग्रंथ ये कहता है कि इसका आविष्कार स्वयं भगवान शंकर ने किया था। पिनाक के बारे में हम जानते हैं। इस धनुष को सभी धनुष्य में सबसे शक्तिशाली माना जाता है। देखिए, कोई भी दुनिया का धर्म हो, यानी कि संपूर्ण धर्म, विद्या, योग, इन सबकी जो चीजें हैं, जो सारी विद्या है, सभी धर्म, इन सबकी शुरुआत भगवान शंकर से ही हुई है और इसका अंत भी भगवान शंकर ही करते हैं। भगवान शिव ने पिनाक का उपयोग करके त्रिपुरासुर को ध्वस्त किया था। त्रिपुरासुर यानी कि तीन दैत्य थे, ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त थे और बहुत ही शक्तिशाली तीनों असुर थे। अभी इसकी शक्ति के बारे में बताएं तो हमारे ग्रंथ में ये वर्णन मिलता है कि ये इतना शक्तिशाली था कि इसकी एक टंकार मात्र से बादल फट जाते थे, पर्वत हिल जाते थे, पृथ्वी पर जैसे भूकंप आ गया हो ऐसी स्थिति का निर्माण पिनाक की एक टंकार मात्र से होता था। सोचिए आप, इसके एक तीर से भगवान शिव ने त्रिपुरासुर की तीनों नगरी को ध्वस्त किया था, इसलिए इसका नाम पिनाक है। और पिनाक का, पिनाक को धारण करने के कारण भगवान शिव को पिनाकिन भी कहा जाता है। देवी देवताओं का काल जब खत्म हुआ, उनकी समाप्ति के बाद, ये काल यानी कि सतयुग की समाप्ति के बाद, ये सबसे पहले देवराज इंद्र को सौंपा गया था। अभी उल्लेखनीय एक कथा में ये भी है कि जब दक्ष के यज्ञ में शिव को स्थान नहीं मिला, यानी कि जब भाग नहीं मिला, इससे शंकर जी इतने क्रोधित हुए थे कि उन्होंने अपने पिनाक धनुष से सभी देवताओं को उनके जीवन का अंत करने, उनको समाप्त करने की भगवान शिव ने ठान ली थी। लेकिन बाद में बहुत सारे प्रयासों के बाद शिव जी का क्रोध शांत हुआ तो उन्होंने इस धनुष को, पिनाक को देवराज इंद्र को अर्पित कर दिया। बाद में ये जाता है देवराज इंद्र से राजा जनक के पास। अभी राजा जनक के पास से भगवान शिव की धरोहर के रूप में सुरक्षित था। क्या आपको पता होगा ये सारी कथा कि जनक के पास से कैसे आता है और जनक इसको, राजा जनक इसको संरक्षित कर लेते हैं। इसका महत्व इसलिए ज़्यादा है क्योंकि भगवान शंकर ने पिनाक को अपने हाथों से बनाया था, इसलिए इतना शक्तिशाली था। आपको पता हो कि हमारी इंडियन आर्मी में भी पूरी एक रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है, इसका नाम भी pinaka है, जो भगवान शिव के धनुष से ही रखा गया है। इस शक्तिशाली और विशाल धनुष को उठाने की क्षमता किसी के अंदर नहीं थी। हालांकि रावण ने प्रयास किया था, लेकिन रावण ने शिव भक्ति के घमंड में आकर इस धनुष को उठाने का प्रयास किया, इसलिए वो उसको उठाने में सक्षम नहीं हुआ। लेकिन भगवान श्री रामचंद्र जी ने भगवान शिव को, यानी कि उनके सामने नतमस्तक होकर शंकर की ही प्रेरणा से उन्होंने इस धनुष को उठा लिया और पिनाक को उसकी प्रत्यंचा चढ़ाकर बीच में से तोड़ दिया। अभी इसको इसलिए तोड़ा गया क्योंकि आप समझ सकते हैं कि वो जो काल था, रामायण काल, वो असुरों का भी एक काल था एक रूप से। अगर ये राम जी के पास तो अपना कोदंड था, लेकिन अगर किसी असुर के हाथ में लग जाता तो आप सोच सकते हैं कि रामायण में कैसी स्थिति होती। इसलिए भगवान शंकर की ही प्रेरणा से भगवान श्री रामचंद्र जी ने इस धनुष को तोड़ दिया था। तो धन्यवाद, आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और आप अपने कमेंट्स भी दीजिए। Thank you so much.